अस्सलाम वालेकुम यूट्यूब फैमिली एंड फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग। आज का मेरा व्लॉग संडे मॉर्निंग से शुरू हुआ है। संडे को जैसे हर घर का मसला है, मेट्स की छुट्टी होती है। सुबह नाश्ता बनाया, जल्दी जल्दी काम ख़त्म किए क्योंकि मुझे हस्बैंड के साथ जाना था कुछ grocery करने। गोल मार्केट की मार्केट में मैं गई जहाँ सब्ज़ियाँ बहुत ही फ्रेश होती हैं। इतनी अच्छी ताज़ी सब्ज़ी देखकर आँखों को मज़ा आ गया। बस कुछ सब्ज़ी ली है क्योंकि बच्चे ज़्यादा तो खाते नहीं हैं। मटर का मौसम आ गया है, मटर लिए हैं कुछ, बाकी खीरे लूँगी, मूली लूँगी, कुछ चाइनीज़ की सब्ज़ी लेंगे, मूली के पराठे बनाएंगे। काफ़ी दिन हो गए हैं मूली के पराठे नहीं खाया, सीज़न आ चुका है, अब खा के देखेंगे कि अच्छी मूली आई हुई है कि नहीं। बस कुछ सब्ज़ियाँ ली हैं ज़रूरी ज़रूरी। खुश्क चने लेने थे, भुने हुए जिसको चने कहते हैं, वो थोड़े से लिए, और छोटी मोटी एक दो चीज़ें लेनी थी वो ली। ये भी हमने गोल मार्केट की मार्केट से ली है, स्टॉल लगा हुआ था, बहुत पुरानी दुकान है हमारी ये। चिकन और बीफ लेना था, वो लिया। बच्चे भी साथ थे, बहुत ज़्यादा गर्मी थी सुबह के टाइम। जैसे कि आपको पता है कराची का मौसम ऐसा ही होता है, सुबह गर्म, रात को कुछ मुनासिब। यहाँ मुस्तफ़ा को कोई बिल्ली मिल गई, बिल्ली का बच्चा, बिल्ली देख के ये लोग पागल हो जाते हैं। फिर उन्होंने कहा आइसक्रीम लेना है, किसी ने कहा जूस लेना है, मैंने भी कहा कुछ ले ही लूँ। पाकोला ले ली मैंने अपने लिए, लीची वाली। गोश्त की दुकान पे तो बच्चों को बिल्लियाँ ही नज़र आती हैं। बस फिर दो चार चीज़ें लेनी थी किचन के हवाले से, कुछ प्लास्टिक की, कुछ बाथरूम के लिए। ये पाक चाइना मार्ट है, यहाँ पर भी काफ़ी सस्ती और अच्छी चीज़ें मिल जाती हैं मुनासिब रेट्स पर। तो बस ये मैंने कुछ दो चार छोटी मोटी चीज़ें लेनी थी। हस्बैंड साथ थे, वो मर्दों का बस यही होता है कि ज़्यादा चीज़ें ना लो, ये ना उठाओ, टाइम ना लगाओ। फिर भी मैंने एक दो चीज़ें उठाई ली कुछ ना कुछ। यहाँ पे अच्छे कंटेनर्स वगैरह मिल जाते हैं छोटे मोटे, और भी प्लास्टिक की ज़रूरत की चीज़ें, किचन आइटम्स। सोचा मैंने कहा आपको भी सर्वे करा दूँ इस शॉप का। मेलामाइन के बर्तन भी मौजूद थे, कांच के ग्लासेस वगैरह, पानी की बॉटल्स। मैंने कहा फिर आऊँगी तसल्ली से बच्चों के बग़ैर, वरना बच्चे हर चीज़ उठाने लग जा रहे थे।
बस यहाँ से हम निकले, घर आके नमाज़ पढ़ी, खाना खाया, पुलाव बनाया था, पुलाव खाया। फिर इसके बाद जो सब्ज़ियाँ लाई थी वो समेटी। ये कॉर्न्स बच्चों को पसंद है, ये लिए थे, मैंने कहा ये छील कर उबलने रखूँ। फिर बस इनको छीला, कुकर में डाला, 2 हाफ पीस करके डाले ताकि जल्दी गल जाएं। लगते हैं इनको 2-2.5 घंटे अच्छा पकने में। ये मेरी बेटी मिराल को बहुत पसंद है, उसने कहा अभी बना के दें, अभी बना के दें, पर इनको तो बहुत टाइम लगता है, आराम से ही बनते हैं ये। बस कुकर में चढ़ाए और इसमें मैंने डाला है 1 चमचा सोडे का, छोटी चमची सोडे की, नमक डाला और इसको रख के ढककर पकने दिया। बाकी मटर की तरफ आ गए। मेरे बेटे मुस्तफ़ा को, छोटा बेटा है, उसको मटर छीलने का बहुत शौक़ है। थोड़ी सी आसानी भी हो जाती है, बच्चों को अच्छी एक्टिविटी मिल जाती है, और शरारतें करने से और मोबाइल देखने से बेहतर है मैं बच्चों को इन कामों पे लगा देती हूँ। बाकी मेरे बड़े बच्चे हैं, उनको भी सब्जियाँ काटने का, छीलने का बहुत शौक़ होता है। जब भी मैं कोई चाइनीज़ की या सब अपने कटिंग बोर्ड लेकर आ जाते हैं। बस मुस्तफ़ा के साथ मटर छिलवाए, इनको फ्रीज़ करके रख देंगे। अभी नया नया सीज़न आया है इसलिए अभी थोड़े ही लिए हैं, क्योंकि मुझे कल मिक्स सब्ज़ी बनानी है। इसकी बस तैयारी करके रखी है, मटर पैक करके फ्रीज़र में रख दूँगी मैं। बच्चों का भी अच्छा टाइम पास हो जाता है। ये देखेंगे, इसने अपने ट्रक के ऊपर भी रख कर छिलवाए हैं। बस शाम के 5 बज चुके हैं, शाम हो चुकी है। बच्चों को अब कुछ स्नैक्स वगैरह देने का टाइम आ गया है। ये देखें मेरे कॉर्न्स उबल रहे हैं। थोड़ा सा चाट मसाला, नमक और लीमू लगा के मैं ये भुट्टे बच्चों को दूंगी। मिराल कब से इंतज़ार में खड़ी है कि कैसे ही उबलें और मैं खाना शुरू कर दूँ। खाना तो ये खाती नहीं है, ऐसी चीज़ें इसको पसंद हैं और मैं भी दे लेती हूँ क्योंकि अच्छे हेल्दी होते हैं बच्चों के लिए।
सर्दियों के असल में यही मज़े होते हैं। ये भुट्टे और मैंने सिंघाड़े भी लिए हैं, उसका भी आपको दिखाऊंगी, बनाने का तरीका भी दिखाऊंगी। और शकरकंदी, ऐसी चीज़ें सर्दियों का मज़ा आता है। सर्दियाँ तो खैर अभी आई नहीं है, लेकिन ये चीज़ें आ गई हैं तो हमने कहा पहले ही इंजॉय शुरू कर दें। बस मसाला लगा के बाकी बच्चों को दिया, हस्बैंड को दिया। फिर मैंने बनाई अपने लिए चाय। बाकी सबका भी पीने का मूड नहीं था तो मैंने कहा अभी मैं ही चाय पी लूँ। बाहर शाम को मौसम अच्छा हो रहा था तो बस मैंने कुछ बिस्किट के साथ चाय ली, कुछ पुरानी यादें याद की, कुछ अच्छे वक्त याद किए। अपने आप को टाइम देना भी कभी कभी अच्छा लगता है अकेले में। बच्चे, फैमिली, हस्बैंड तो सब चलते ही रहते हैं। और मैं बाहर रोज़ शाम को बैठ के ऐसे सीढ़ियों पे थोड़ा आसमान को देखती हूँ और अपनी चाय एंजॉय करती हूँ। उम्मीद है आपको मेरा